कि अधियों के हो गए हैं और जो लोग हैं जो फौजी हैं जो वहां बठे रहते थे बॉर्डर पर हमारी रक्षा करते थे पिशले दस महीने से पिशले दस महीने से लगातार यहाँ पर बेट महीअ हैं बहुत सारे जो हैं वो समस्याई हुई लेकिन उसके बाद भी डटे रहे और कह रहे हैं जुकि कुछ लोग जो है वह लगातार यहां पर बैठके अंसन कर रहें, तो वही कुछ लोग सारे पुरे बारत देश में घूम को जागरूद कर रहे हैं, वहीं गया है कि पेटा जो सोच रहा है, अगर उनको आरोपी मिला, अगर उनको सारी चीज़े मिली, हम को मिलेगा सर आप तो हूंते रहते हैं क्या लगता है आपको क्या गूमने से लोगों को जागरूप करने से जागरूप का पहलेगी बिल्कुल मेडम आपके बातों में 100% दम है और मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि मैं प्रैक्टिकल चीजें बता रहा हूं चाहें देश का कोई भी को प्रभाविद कर रहे हैं क्योंकि हम उनकों बता रहे हैं कि तुम्हारे साथ तोठी अन्याय हुआ है जी सर्कार में देने के बज़ाए हमारा हग्म बीचेंग दिया है कुछ नहीं दिया है मैं आपको एक्जांपल बता रहा हूं भारत के इस तरह का मोबाइल आप रखो आपको इस मोबाइल में सारा चीज मालूम हो जाएगा दूट का दूट और पानी का पानी बिल्कुल कि आपके साथ कहा लिया हुआ है जब हमारी 7-Pay Commission जब भैठी थी पहली 7-Pay Commission का जो और उपी वन का जो पहला था वहीं से गड़बड़ी हुआ था पहले तो आपके सुनने वाड़े देखने वाड़े सभी को जगबीर जजज़र की तरफ से जए हिंग जए भारत जए किसान एकता जए जवान एकता सरकार कह रही है कि हमने और ओपी दे दिया है लेकिन इसके बाद भी यहां जंतर मंतर पर रगातार बैठे अंशन कर रहे हैं जो हमारे जमान है वूद्पूर्पूर्प और कुछ लोग बॉर्डर पर कभी कभी आने के लिए कोशिश करते हैं उनको वहां रोक दिया जाता है अगर वो अपने जिले में राज्ज में कई अंसन कर रहे हैं तो वहां भी रोक जाता है तो किया यह सरकार की जो रोकने का सिलसिला है या ऐसे ही चलता रहेगा क्या जो पोज़ी मुन के पहले तो आपका धन्यवाद करता हूं चैसे आपने बोले रोपी दे दिया जिस नही की पेली उनको डबल फायदा होया हमारे को तो चाह भी ना मिली कहां से चाह का दूद्ध भी नहीं मिलें हमने तो किनारे कर दिया कैमरा घुमाओ यह नीम का पेड़ दोस्तो दिन धरना दिया सत्वी जर्नल सत्वीर के साथ मैं और सारी मलाई नहीं वह सत्वीर चाह टी गया अब सर्थे जितने कैबिनेट में बैठने वाड़े रक्ष्या मंत्री के साथ सारे के सारे वहीं चाह गए हमारे क् सब्सक्राइब कर दोस्ता है और कुछनी अमारा परगट सिंग साहब है सुवेदार साथ कितनी उच्ची टंकी थी तो टंकी पचड़ क्याता चंवन साल जिस आदमी की उमर हो और इस धरने को चला रहा हो और उसका देक्स हो वह चंवन साल का आदमी कि पूटकी आइट पचड़ के बैठ गया तो चब भी नहीं मानी गई सरकार ने क्या यह सारे जयान दे दे तम्मन ना गया मोदी बहुत बहुत सारे अगर बात करें जवानों की तो उनकी तबीयत भी विगड़ी है कुछ लोगों के जो है वह ऐसी भी खबर आई कि उनकी देख हो गई है क्यों नहीं होगी तबियत खराब हो जाए ठंड लाग जा चाती जाम हो जाए जो अशी नब फुट उच्छे बैठा होगा वहां बर्फिले लाके की आवाए ठंडी आती है बागडा डैम के उपर जाओ वहां बैठो दस मिंट में आदमी जाम कर देता है उ चीची चोटियों पर गलेशियर के साथ में चले जाओ वहां लेना सांस मुश्किल हो जाए मैडम यहां तो हम उसमत चांजनी चोक में बैठे हैं बड़ी आपिपड़गी आवा में ली है कभी किसी चीज की और हमारे को दुर्भागय पूरण है इस पर धान मंतरी ने रक् सब्सक्राइब तारी कभी 15 जाओ कभी 20 कभी तीन चार्थ से सूरु हो जाती है तो व्य नहीं तरह इस पर ज़रा भी भरो सा नहीं है हम ऐसे ही चरकाते क्योंकितन भूत अन्वस्टेन करता हूँ कि में त्युव पता शां लोड़ करो और देखो तुम्हें नोशनल प्रेमेंट जो सेबंटे कमिशन में दिया गया था तुम्हें क्या प्रेमेंट मिलता है और आज ये सरकार क्या प्रेमेंट डेती है बलकि उसमें से भी 55,000 हमारी बेसी कार्ट ली गई है मैडम तो कैसे आप बोल सकती हो क्यों और प तीन बच्चे हैं तीनों का तीने सरकारी नोकरी से बंचित हैं एक लड़का हमारा CDS में भी पास किया LDA में भी पास किया दो बार और Air Force जो है न ऑफिसर एक्जाम में भी पास किया था लेकिन आज भारत सरकार जो है आप देखिए बिहार से और पता नहीं कहां कहां से लड़के आ रहे हैं और वो बेचारे Air Force आर्मी जो भी एक्जाम था वो एक्जाम दे करके 12 साल की त्यारी अपनी पैसे की कुर्बानी करके त्यारी किये से और आर उनको नौकरी भी नहीं दिया और उनका एज एक्षपायर हो गया तो कहीं लाइक नहीं है बेचारे आज जनता मंतर पर दरदर की ठोकरे खाके हमारे पास आए हैं जिल पर आप लोग नहीं को मैंनम चाहें वह कॉंग्रेस की सरकार हो या भाजपा की सरकार हो या किसी भी सरकार को कोई भी पाथी की सरकार हो सब जूतों देते हैं कि जय जवान जय किसान यह जवान और किसानों पर अपनी जो है पॉलिटिस करते हैं लेकिन मैं आपको आस्वासन दे रहा हूं कि हमा सब्सक्राइब करें रहे हैं मेडम यह बताओ जब हमारी मांग को अगर सरकार मान नहीं रही है तो आप बताए हम पढ़े लिखें यह नहीं है कहते हैं हम वह सब्सक्राइब करें चाहिए हमें समान्ट चाहिए हमने 25 साल वही तो मैं बोड़ रहा हूं सरकारे सब भूल दाइए आज यही कारण है कि आज हमारा देश का सैनिक जो है रोड पर आ चुका है अपने हग को लेने के लिए बार-बार निवेदन कर रहा है कि अभी वक्त है तो अजार चोबिस आने में आप सुधार जाओ नहीं तो सैनिक अब जाग चुका है शुधार के रहेगा इस तरह से सैनिक जाग चुका है देश का नौजवान और किसान ये दोनों भी हमारे साथ मिल करके आज जागरीत हो चुके हैं और हम जो है दोहजार चौबिस में सरकार अगर नहीं सुनी तो हम धज्यां उड़ा दें अब लोग जाग चुके हैं सरकार अभी सोईी ही रही है सरकार कब जाग जब जब यहां सैनिक रोड़ पर बैठ यह पहले किसान बैठ रोड तेरह महिने आपना तंबू लागे टीकरी बोर्डर पाए संग ओ बोडर पर गाजिपूर बोर्डर पे शाजापूर बोर्डर प पिश वे थे, तो ये कानुन उसी, किसान भी उसी जग ऐसे आता है, उसी के बेटे ही ये, दमान, सर्दी, सर्दी अंत हो रहा था, गर्मी देखी, सर्दी देख रहे हैं, तो क्या फिर गर्मी देखी गे? यह देखाएंगे दिखाओगी या सरकार क्या करें नहीं सुनाई कर रही तो दिखावएगी इब दुबारे गर्मी आ जागी असरती उतर जागी दस महीने हो लिए उपर लागयर मा सरू हो गया भी तो यह सुन क्यों नहीं आ रही एक चुराण मैं साल का टंके में तो नहीं ले रही है अभी देखो चार तारीक के बाद फैसला होगा अरे सर ऐसे तारीक तो बहुत आते रहे हैं नहीं यह नहीं है यह सचाई है अच्छा ब देखो अभी आने वाड़ा समय चार तारीक तीन दिन ने तो बाकी है यह जो गवर्नर की बात है हम वहीं उसी दिन थे और हमें जानने के लिए थे कि गवर्नर ने क्यों बुलाया है जब हम उस गवर्नर को मुख मंटरी को MP को MLA को जब लिखी थम बेच चुके हैं सबके पास मेमोरेंडम लेकिन किसी ने कुछ नहीं सुना लेकिन चुकी जो है यह पहली हमारी लड़ाई थी हमने गवर्नर को मेमोरेंडम दिया हुआ है ठीक है लेकिन अगर चार तारी को भी गवर्नर साहब के कहने पर यह भारत सरकार अगर हमारी सुनवाई नहीं करती है तो हम जो मैडम आपको बता देता हूं कि इसे भी बड़ा गोर्परिवर्तन लाने के लिए हम संगर्व करने के लिए तैयार है अगर हम जीतने भी चाहें कोंग्रेसी हो या भाजपा के हो या कोई भी पार्टी का हो अगर उनकी नीव हमां उखार देंगे तो कहां सो बचेगी विपक्ष भी तो यही कहा रहा है न लेकिन अपने अपनी मांग के लिए आज पता नहीं आज आप देख लो एक साल होने जा रहा है और अपनी मांग के लिए दरदद तो डेका रहे हैं हमारी खुट की पार्टी है और हम अपना हाथ लेके रहेंगी तो आप भी बन गए ना विपाक्ष मैडम आप बोल चक्ति हो नहीं बोल रहें तो पूछ रहा है कि कांग्रेस पार्टी और विपाक्ष कह रहा है कि हम तो अटे-अटे यह तो हमारी जगह ले लिए मैडम ऐसी बात नहीं है पहले हमें अपनी जो है न देखने दो सरकार कहां तक जो है सुधर्टी है अगर नहीं सुधर्टी है तो हमने कशम खा लिए कि हम सुधार के मानेंगी अब यह देखो आगे-आगे होता क्या है अभी आपने कहा कि हम गिरा देख बिलकुल अब क्या हो दस माईने हो गया है तीन-चार माईने की बाहत तो बैठे रहेंगे और रिकॉर्ड बना देंगे कि भाई हमको भी तक तभी अपना जो हक मिला है जब हमने यहां पर एक साथ से ज्यादा टाइम जो है वो लगातार यहां पर धरना दिया और चार दिन की चारदारी को इनको जो है एक आवरा स्वाशन मिलेगा देखिए